आम आदमी पाटी एक कटर इमांदार पाटी है हम सब जानते हैं कि इमांदारी का रास्ता बड़ा कठिन रास्ता होता है आज अगर हम इन लोगों की तरह बेइमान हो जाएं तो हमारी सारी समस्यां खतम हो जाएंगे हम कट्टर इमानदार हैं इसी वज़े से ये सारी समस्याइं आ रही है इन लोगों ने यही इनकी सबसे बड़ी दुखती रग यही है कि ये सर से लेके पैर तक रश्टा चारी है और इन लोगों से हमारी इमानदारी का काउंटर नहीं है इनके पास इन्होंने हमें बदराम करने की खूब कोशिश की कभी कहते हैं कि केजरी वाल ने बसों में पैसे खा लिये कभी कहते हैं केजरी वाल बिजली में पैसे खा गया कभी कहते हैं केजरी वाल पानी में पैसे खा गया कभी कहते हैं कि इजरिवाल ने स्कूल बनवाने में पैसे खा लिए कभी कहते हैं कि इजरिवाल सडक बनवाने में पैसे खा गया इन्होंने सारी इतनी सारी मिरको आठ साल हुए मुख्यमंत्री बने आठ साल में इन्होंने मेरे सातों जनम चान मारे लेकिन इनको कुछ नहीं मिला कोई भरष्टाचार नहीं मिला कोई गलत काम नहीं मिला अब पिछले एक साल से इन्होंने नया रागला अपना चालू किया शराब घोटाला शराब घोटाला शराब घोटाला के उपर इन्होंने हजार से जादा एक हजार से जादा रेड मार चुके ये पता नहीं कितने लोगों को गिरफ़तार कर चुके कहते हैं सौ करोड रुपे का सशराब घोटाला लेकिन इनको इतनी रेड मारने के बाद भी चवनी भी नहीं मिली इन लोगों को एक भी पैसा नहीं मिला, कहीं कोई पैसा नहीं मिला, ना कोई जमीन के कागजात मिले, ना कोई जेवरात मिले, ना कोई गहने मिले, ना कोई पैसा मिला, कैश मिला, कुछ नहीं मिला इनको एक साल के अंदर, लेकिन जबरस्ती गिरफतार किये जा रहे हैं, आज उन्हेंने सिंग नरेंद्र मोदी जी के भ्रष्टाचार के खिलाफ इस देश की सबसे बुलंद आवाज हैं मोदी जी सर से पैर तक भ्रष्टाचार के अंदर डूबे हुए हैं और मैं समझता हूं कि शायद आजाद भारत के सबसे भ्रष्टाचारी प्रधानमंत्री अगर कोई है तो जब इनकी सरकार नहीं रहेगी और इनके कारनामों की जाच की जाएगी तो पता चलेगा कि इन्होंने कितना भ्रष्टाचार किया है और उस भ्रष्टाचार के खिलाफ सबसे बुलंद आवाज संसद के अंदर और संसद के बाहर संजे सिंग के थी वो मोदी जी को हा रहे हैं कि sovieray से शाम तक सारे घर का च्छान मारा इनोंने सारे तकिये गद्धे सारे सब खांद मारा कुछ नहीं मिला इन लोगों को उसके हज़ शाम को ये गिरफ़तार करके ले गया है अब चुनाब आ रहे हैं और जबसे इंडिया एलाइंस बनाएं, इंडिया एलाइंस बनने की वज़े से वो बुरी तरह से बौकलाएं हुआ प्रधान मंतरी जी, क्योंकि उनको लग रहा है, कि अगर ये एलाइंस सक्सेस्फुल हो गया, जो की होगा, तो फिर मोधी जी हार रहे हैं, बुरी तरह से हार रहे हैं, और उस ब जबराने वाला आदमी नहीं है, और प्रधान मंतरी जी, मोधी जी को एक गलत फहम ही है कि हमें गिरफतारियां करके वो हमें डरा देंगे, जुका देंगे, हम डरने वाले लोग नहीं है, सच्चाई के रस्ते पे निकले हैं, तो जो भी इसका खाम्याज़ा होगा, उसको कोट में केस करेंगे, बाकी सडक में भी करेंगे, कोट में भी करेंगे, सब करेंगे, थैंक यू